दोस्तों UPTET 2021 का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। I hope अब तक आपने अपना रिजल्ट जो है चेकआउट कर लिया होगा। जिन मित्रों ने अभी तक चेकआउट नहीं किया तो ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से या government job centre dot com के माध्यम से अपना रिजल्ट चेकआउट कर सकते हैं। इस बार जो देखा जाए UPTET का जो रिजल्ट है उसमें सफलता का प्रतिशत काफ़ी ज़्यादा है, तो लगभग छः लाख के आसपास अभ्यर्थी इसमें क्वालिफाई हुए हैं और जो किसी कारण से क्वालिफाई नहीं हो पाए हैं उनको हताश या निराश होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने इससे पहले सीटेट एग्ज़ाम था आपका वो दिया था, आप आपका क्वालिफाई हो गया है, ठीक है, तो बहुत अच्छी बात है। आपका UPTET या CTET दोनों में से कोई एक क्वालिफाई होना चाहिए, दोनों को बराबर ही वेटेज मिलता है और बल्कि CTET आपका क्वालिफाई होगा तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे, क्योंकि CTET में आप सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसीज में भी एलिजिबल हो जाते हैं और UPTET सिर्फ आपको यूपी में ही आवेदन करने का मौका देगा, ठीक है। तो अगर इसमें से कोई भी आपका CTET या UPTET में है तो आप आने वाली भर्तियों की तैयारी शुरू करें। देखा जाए तो UPTET जो एग्ज़ाम आप दे करके आए हैं, CTET एग्ज़ाम जो दे करके आए हैं, तो एक तरीके से ये आपका एलिजिबिलिटी टेस्ट था, ठीक है। अब जो आपका यहाँ पर आगे समय है उसमें आपको अपनी काबिलियत दिखानी है। काबिलियत का मतलब यहाँ पर मेरा ये है कि यहाँ पर आपको UPTET से ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि UPTET एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था एक जिसमें से नब्बे नंबर लाना होता है, जबकि अब जो भी आपके एग्ज़ाम जिस जो के रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम होने वाले हैं उनमें आपको नब्बे नंबर लाने से कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। जितने ज़्यादा नंबर लेकर के आएंगे उतना ही सफलता का ग्राफ आपका बढ़ता जाएगा। जैसे अगर हम बात करें कि सुपर टेट या अन्य एग्ज़ाम के बारे में, तो एक सौ पचास का जैसे एग्ज़ाम होता है तो नब्बे ला करके आप नौकरी नहीं प्राप्त कर सकते, कितना इतना ज़्यादा कंपटीशन हो गया है। तो कम से कम आपको एक सौ पंद्रह, एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस नंबर लाने का प्रयास करना है। इस वजह से यहाँ पर आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, ठीक है। तो अब आपके पास आने वाले टाइम पर क्या-क्या अवसर हैं, दो हज़ार बाईस में कौन-कौन से मौके मिलेंगे अगर आप UPTET या CTET क्वालिफाई हैं तो, और मौके ऐसे मौके जिसमें एक ही मेहनत में आपके अन्य जो काम वो भी हो जाए, यानी अन्य भर्तियां भी आपकी एक ही मेहनत में सफल मतलब देखने को मिले। तो UPTET या CTET के बाद आपके पास आने वाले समय पर दो भर्तियां हैं जिसमें एक ही मेहनत पर आप दोनों एग्जाम में बैठ सकते हैं और एग्ज़ाम क्रैक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दोनों मौके आपके पास हैं, सुपर टेट या KVS, दोनों ही जो भर्तियां हैं। सुपर टेट आप लोग जानते हैं यूपी प्राथमिक भर्ती है और KVS सेंट्रल की वैकेंसी है। तो सुपर टेट में तो आपका UPTET है या CTET है, कोई भी क्वालिफाई है तो आप एलिजिबल हैं, लेकिन KVS में वही अभ्यर्थी एलिजिबल हो पाएंगे जिनका CTET क्वालिफाई है, ठीक है। और दोनों का जो पाठ्यक्रम है लगभग लगभग एक जैसा है, क्योंकि दोनों में ही आपका जनरल पेपर आता है। जो टीचिंग सब्जेक्ट होती हैं वो यहाँ पर नहीं आते हैं, ना तो ये सुपर टेट में आते हैं और ना ही KVS एग्ज़ाम में आते हैं। तो अगर आप जनरल पेपर की तैयारी करेंगे तो दोनों एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। और मैं आपसे यही कहूँगा कि आप जनरल पेपर की तैयारी करिए और दोनों एग्ज़ाम में बैठिए और दोनों में से कोई ना कोई एक तो आपका क्लियर हो ही जाएगा। तो फिलहाल थोड़ा छोटा सा मैं यहाँ पर आपको ओवरव्यू दे देता हूँ कि सुपर टेट का सिलेबस क्या होता है, कैसा पेपर आता है और KVS में कैसा आता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, मैंने KVS का आपके सामने ये एग्ज़ाम पैटर्न ओपन किया हुआ है आपको समझाने के लिए कि जनरल पेपर की जो बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर क्या-क्या आपका आने वाला है। तो देखिए KVS में आपके जो KVS में जो आपका प्राइमरी का एग्ज़ाम होता है, ठीक है, उसमें रिटर्न एग्ज़ाम होता है और इंटरव्यू होता है। रिटर्न एग्ज़ाम में क्या-क्या चीज़ें आती हैं तो आपके सामने हैं। KVS का जो प्राइमरी का पेपर होता है, रिटर्न एग्जाम होता है, उसमें दो पार्ट होते हैं, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन जो होता है उसमें बेसिकली जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश आती है, जिसमें से आपके 20 क्वेश्चन होंगे 20 नंबर के, ठीक है। और पार्ट टू जो होता है इसमें क्या होता है, कई सारे जनरल सब्जेक्ट आते हैं, जैसे कि general knowledge and current affair 10 number का आएगा, 10 क्वेश्चन होंगे। रीजनिंग एबिलिटी आएगा, कंप्यूटर लिटरेसी आएगा, पेडागोजी आएगा और कुछ यहाँ पर सब्जेक्ट कंसर्न भी वाला मैटर होता है, लेकिन ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर ये चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है। तो ये जनरल पेपर आपका KVS का होता है और इसमें आपके कुल मिलाकर के डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं, डेढ़ सौ नंबर के, ठीक है। और सब्जेक्ट कंसर्न देखिए यहाँ पर लिखा है अस्सी क्वेश्चन आएंगे अस्सी नंबर के। तो ज़्यादातर देखा जाए तो यहाँ पर आपको जनरल पेपर आपको पढ़ना पड़ेगा और इसके लिए देखा तो दोनों पार्ट वन पार्ट टू दोनों को मिलाकर के आपको दो घंटे तीस मिनट का समय दिया जाएगा। और अगर बात कर लेते हैं सुपर टेट एग्जाम को लेकर के, तो सुपर टेट का सिलेबस जो लोग जानते हैं तो ठीक है, नहीं जो लोग नहीं जानते हैं वो देख लें एक बार कि यहाँ पर भी आपका ज़्यादातर जो जनरल पेपर ही आता है, सब्जेक्ट रिलेटेड यहाँ पर ज़्यादा आपका टीचिंग सब्जेक्ट नहीं होते हैं। देखिए यहाँ पर लैंग्वेज जो होंगी आपकी चालीस नंबर की आएगी, मैथमेटिक्स बीस नंबर की आएगी, साइंस दस नंबर की आएगी, इन्वायरमेंटल एंड सोशल स्टडी दस नंबर की आएगी, टीचिंग मेथडोलॉजी दस नंबर की आएगी, चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट आपका जो होगा सीडीपी जो होता है वो दस नंबर की है, जनरल नॉलेज करंट अफेयर तीस नंबर का है, लॉजिकल नॉलेज पाँच नंबर का है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पाँच नंबर का है, life skill management and aptitude दस नंबर का। इस तरीके से एक सौ पचास नंबर का पेपर आपका यहाँ पर भी आता है, ठीक है। तो दोनों में आपका जनरल सब्जेक्ट ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो आप इनकी तैयारी कर सकते हैं। आपके पास ये दो मौके हैं 2022 में, क्योंकि 2022 में यूपी में प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन भी आना है और KVS वैकेंसी भी आने की उम्मीद है। हालांकि उम्मीद तो KVS की पिछले साल भी थी, लेकिन पिछले साल तो हो नहीं पाया, तो इस साल प्रोबेबिलिटी बढ़ गई है कि इस साल वैकेंसी आपकी KVS की आएगी। ठीक है, तो अगर आप तैयारी करते हैं तो दोनों में जनरल पेपर ही ज़्यादातर आता है, तो एक ही तैयारी में आप दोनों एग्जाम में बैठ सकते हैं और दोनों एग्जाम को क्वालिफाई भी कर सकते हैं। अब दोस्तों जो मैंने अभी बताया कि PRT में सब्जेक्ट कंसर्न 80 नंबर का आएगा, उसको लेकर के आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि यहाँ पर सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे तो किस तरीके से आएंगे। तो ये भी एक तरीके से आपका जनरल पेपर ही होगा, जनरल चीज़ें भी इसमें पूछी जाती हैं, कोई डीप आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब 80 नंबर जो KVS में सब्जेक्ट कंसर्न का उसमें क्या क्या आएगा, तो यहाँ पर देखिए हिंदी आएगा, जैसे भाषा, संज्ञा, ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर इंग्लिश आएगा, इसमें भी जो ग्रामर वगैरह होती है वही सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा सब्जेक्ट कंसर्न में प्राइमरी स्तर पर आपका जनरल साइंस भी होता है, तो इसमें भी नॉर्मल जो आपका साइंस जनरल साइंस है वही आएगा। जनरल मैथ्स भी आपका आता है, नंबर सिस्टम वगैरह, ठीक है, तो ये भी जनरल ही है। और आपका इन्वायरमेंटल साइंस भी है, जिसको हम लोग EVS के नाम से जानते हैं। ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें आपका EVS में मतलब KVS में जो है आपका, जो मैंने अभी बताया सब्जेक्ट कंसर्न जो कि 80 नंबर का है, इसके अंतर्गत सारी चीज़ें आएंगी। तो ये मत सोचना कि सब्जेक्ट कम कंसर्न यहाँ पर मांगा गया तो कोई आपको डीप पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। सब्जेक्ट को डीपली नहीं पढ़ना है, क्योंकि प्राइमरी स्तर का पेपर है। प्राइमरी स्तर में सब्जेक्ट से रिलेटेड जो होते हैं, जो प्राइमरी में सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, उससे संबंधित जनरल चीज़ें ही पूछी जाती हैं। तो दोनों आपके पास मौके हैं, सुपर टेट KVS दोनों में सिलेबस लगभग एक जैसा है। ठीक है, किसी आप पर्टिकुलर एक एग्जाम को फोकस ना करें, आप इन सब्जेक्ट को फोकस करें जो इन पर आना है, जैसे हिंदी, रीजनिंग हो गया, ठीक है, मैथ्स हो गया, साइंस हो गया, जनरल साइंस हो गया, इनको फोकस करें, ठीक है, ताकि अगर कोई एक वैकेंसी नहीं आती दूसरी आ जाती तो इसमें भी आप लोग अप्लाई कर पाएँ। एक पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था कि जब भी आप एग्जाम की तैयारी करें तो किसी एक पर्टिकुलर एग्जाम की तैयारी ना करें, बल्कि उन ए, उस भर्ती में कौन कौन सब्जेक्ट आने हैं उन सब्जेक्ट की तैयारी करें, ठीक है, ताकि कोई भी उस सब्जेक्ट से रिलेटेड भर्ती आती है तो उसमें आप क्लियर कर पाएँ। तो आपके सामने 2022 में दो अच्छे मौके हैं, इनको यूटिलाइज करिए, इनको अच्छे से पढ़िए और इसमें अपनी जॉब क्रैक करिए। ठीक है, आपको बताना चाहेंगे सुपर टेट और KVS दोनों की टेस्ट सीरीज जो है हमारे AB tech online test series app पर अवेलेबल है। एक ही प्राइस पर इन दोनों की टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकती हैं। इसके अलावा और भी ऑल इंडिया की जो भी टेस्ट सीरीज है वो कुछ सारी की सारी आप एक ही प्राइस में प्राप्त कर सकते हैं, वो भी केवल 299 में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है AB tech online test series app का, उसको आप लोग डाउनलोड करके चेकआउट कर लीजिएगा। डेमो वगैरह भी अवेलेबल है, हिंदी इंग्लिश दोनों में टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं और अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं। धन्यवाद।